सभी भाई बहनों को प्रभु यीशु मसीह के नाम में जय मसीह की। Beautiful bible stories में आप सभी का स्वागत है। प्रियो, आज की वीडियो में हम लोग खजूर का इतवार, जिसे पाम संडे भी कहा जाता है, उसकी गहराई को देखेंगे कि क्यों ईसाई समुदाय के लोग हर साल गुड फ्राइडे के पहले रविवार को इसे क्यों मनाते हैं, क्यों यीशु इस दिन गधे के बच्चे पर सवार होकर यरूशलेम मंदिर में आए थे, उनका इस तरह से आना क्या बाइबल से संबंधित था, क्या इसके बारे में पवित्र शास्त्र बाइबल में इसकी कोई भविष्यवाणी की गई थी, यीशु को क्रूस पर चढ़ाने से पहले यीशु का स्वागत क्यों किया गया था, इन सब विषयों के बारे में देखेंगे। यदि अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल्द मिलने पाए। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। प्रियो, पाम संडे ईस्टर के पहले का रविवार होता है जब इसे मनाया जाता है। इसके बाद का एक सप्ताह पवित्र सप्ताह की शुरुआत करता है। इसी दिन मसीही लोग हाथों में खजूर की डालियों को लिए हुए यीशु के यरूशलेम मंदिर में विजयी प्रवेश को याद कर उत्साहित होते हैं। इस दिन कलीसिया में कुछ कार्यक्रमों के द्वारा भी इसके बारे में समझाया जाता है। आइए इसे वचन से देखते हैं। मत्ती 21 का 1 से 11। जब वे यरूशलेम के निकट पहुँचे और जैतून पहाड़ पर बेतफगे के पास आए तो यीशु ने दो चेलों को यह कहकर भेजा, सामने के गांव में जाओ, वहां पहुंचते ही एक गधी बंधी हुई और उसके साथ बच्चा तुम्हें मिलेगा, उन्हें खोलकर मेरे पास लाओ। यदि तुमसे कोई कुछ कहे तो कहना कि प्रभु को इनका प्रयोजन है, तब वह तुरंत उन्हें भेज देगा। यह इसलिए हुआ कि जो वचन भविष्यद्वक्ता के द्वारा कहा गया था वह पूरा हो। सिय्योन की बेटी से कहो, देख तेरा राजा तेरे पास आता है, वह नम्र है और गधे पर बैठा है, वरन लादू के बच्चे पर। चेलों ने जाकर जैसा यीशु ने उनसे कहा था वैसा ही किया और गधे और बच्चे को लाकर उन पर अपने कपड़े डाले और वह उन पर बैठ गया। तब बहुत से लोगों ने अपने कपड़े मार्ग में बिछाए और अन्य लोगों ने पेड़ों से डालियां काटकर मार्ग में बिछाई। जो भीड़ आगे आगे जाती और पीछे पीछे चली जाती थी, पुकार पुकार कर कहती थी, दाऊद के संतान को होशाना, धन्य है वह जो प्रभु के नाम से आता है, आकाश में होशाना। जब उसने यरूशलेम में प्रवेश किया तो सारे नगर में हलचल मच गई और लोग कहने लगे, यह कौन है? लोगों ने कहा, यह गलील के नासरत का भविष्यद्वक्ता यीशु है। यीशु यरूशलेम मंदिर में फसह के पर्व को मनाने जा रहे थे, जिसे यहूदी मनाया करते थे, क्योंकि यह पर्व मनाना बहुत महत्वपूर्ण था। क्योंकि इजरायली जब मिस्र की गुलामी में थे तब मिस्र का राजा फिरौन इजरायलियों को गुलामी से आज़ाद नहीं होने दे रहा था। तब यहोवा परमेश्वर ने मूसा और हारून के द्वारा मिस्र पर दस विपत्तियों को डाले थे, जिसमें से आखिरी विपत्ति के अनुसार यहोवा परमेश्वर ने मूसा से कहा, निर्गमन ग्यारह के एक में, फिर यहोवा ने मूसा से कहा, एक और विपत्ति मैं फिरौन और मिस्र देश पर डालता हूँ, उसके पश्चात वह तुम लोगों को वहां से जाने देगा, और जब वह जाने देगा तब तुम सबों को निश्चय निकाल देना। पद चार में फिर मूसा ने लोगों से कहा, यहोवा इस प्रकार कहता है, आधी रात के लगभग मैं मिस्र देश के बीच में होकर चलूंगा। तब मिस्र में सिंहासन पर विराजने वाले फिरौन से लेकर चक्की पीसने वाली दासी तक के पैलौठे वरन पशुओं तक के सब पैलौठे मर जाएंगे। इसलिए यहोवा परमेश्वर ने मूसा से कहा कि इस्राएल की सारी मंडली से इस प्रकार से कहो कि तुम लोग अपने पितरों और घरानों के अनुसार एक एक मेमना ले रखो तथा तुम्हारा मेमना निर्दोष और एक वर्ष का हो। तथा यहोवा के वचन के अनुसार इस्राएलियों ने फसह के पर्व को मनाने के लिए निर्दोष मेमने को लेना था। तब उन्होंने मेमने के लहू में से कुछ लेकर जिन घरों में मेमने को खाएंगे उनके द्वार के दोनों अलंगों और चौखटों पर लगा देना, जिससे यहोवा परमेश्वर जब इस आखिरी विपत्ति को डालने पर हो तब उस रात जिसके घरों पर मेमने के लहू को लगा हुआ मिलेगा उसके घर पर यह विपत्ति नहीं पड़ेगी। तब उस रात यहोवा परमेश्वर पूरे मिस्र देश के बीच से होकर गुजरे और मिस्र के सारे कर्मचारियों के पैलौठे तथा फिरौन का पैलौठा और पशुओं के भी पहलौठे उस रात मर गए थे। परंतु इजरायली घरों में यह विपत्ति नहीं पड़ी थी और मिस्र में बड़ा ही हाहाकार मच गया। इसीलिए इजरायली फसह के पर्व को मनाते थे, जिस पर्व को मनाने के लिए यीशु यरूशलेम मंदिर में जा रहे थे। लेकिन इस बार के फसह के पर्व के लिए यीशु के लिए भविष्यवाणी हुई थी कि यीशु ही परमेश्वर का मेमना है, जिसके लहू के द्वारा हमारा उद्धार हो। यूहन्ना एक के उनतीस में। दूसरे दिन उसने यीशु को अपनी ओर आते देखकर कहा, देखो यह परमेश्वर का मेमना है जो जगत का पाप उठा ले जाता है। अब बात आती है यीशु गधे के बच्चे पर क्यों सवार होकर आए थे, इसके पीछे का क्या कारण था। जकर्याह नौ के नौ में, हे सिय्योन बहुत ही मगन हो, हे यरूशलेम जय जयकार कर, क्योंकि तेरा राजा तेरे पास आएगा। वह धर्मी और उद्धार पाया हुआ है, वह दीन है और गधे पर वरन गधी के बच्चे पर चढ़ा हुआ आएगा। पुराने नियम में जकर्याह नामक भविष्यद्वक्ता ने यीशु के बारे में भविष्यवाणी किया था कि उद्धार करने वाले राजा की क्या पहचान होगी, जिसे यीशु ने पूरा किया। मत्ती इक्कीस के छह में चेलों ने जाकर जैसा यीशु ने उनसे कहा था वैसा ही किया और गधी और बच्चे को लाकर उन पर अपने कपड़े डाले और वह उन पर बैठ गया। तब बहुत से लोगों ने अपने कपड़े मार्ग में बिछाए और अन्य लोगों ने पेड़ों से डालियां काटकर मार्ग में बिछाई। यूहन्ना बारह उसके तेरह में, इसलिए उन्होंने खजूर के डालियां ली और उससे भेंट करने को निकले और पुकारने लगे, होशन्ना, धन्य इज़राइल का राजा जो प्रभु के नाम से आता है। प्रियो, इस दौरान उस समय जब यीशु यरूशलेम मंदिर में प्रवेश करने वाले थे, तब लोगों में बड़ा उत्साह देखने को मिला था। लूका उन्नीस के सैंतीस में निकट आते हुए जब वह जैतून पहाड़ की ढलान पर पहुंचा तो चेलों की सारी मंडली उन सब सामर्थ्य के कामों के कारण जो उन्होंने देखे थे आनंदित होकर बड़े शब्द से परमेश्वर की स्तुति करने लगे। धन्य है वह राजा जो प्रभु के नाम से आता है, स्वर्ग में शांति और आकाश मंडल में महिमा हो। यीशु की विजय यात्रा लोगों ने उनको राजा के रूप में और प्रभु के रूप में स्वीकार किया था। जब यीशु ने लाजर को कब्र में से बुलाया, मुर्दों में से जिलाया, वह भी भीड़ उस समय उनके साथ थी तथा बहुत से लोग जो यीशु के द्वारा आश्चर्य कर्मों के बारे में सुने थे, वे भी उस भीड़ में शामिल थे। परंतु यीशु के स्वागत के बाद जब यीशु यरूशलेम के निकट पहुंचे, तब उस नगर को देखकर रो दिए थे। प्रियो, यीशु ही परमेश्वर का मेमना थे। ये बात यीशु जानते थे। उनके स्वागत के बाद उनके साथ कैसा व्यवहार किया जाएगा, उन सब के बारे में यीशु जानते थे। लेकिन फिर यीशु यह सब जानते हुए भी व्याकुल नहीं थे। लेकिन वचन में लिखा है लूका उन्नीस के इकतालीस में, जब वह निकट आया तो नगर को देखकर उस पर रोया और कहा, क्या ही भला होता कि तू, हाँ तू ही इसी दिन में कुशल की बातें जानता, परंतु अब वे तेरी आंखों से छिप गई है, क्योंकि वे दिन तुझ पर आएंगे कि तेरे बैरी मोर्चा बांधकर तुझे घेर लेंगे और चारों ओर से तुझे दबाएंगे और तुझे और तेरे बालकों को जो तुझ में है मिट्टी में मिलाएंगे। तुझ में पत्थर पर पत्थर भी ना छोड़ेंगे, क्योंकि तूने उस अवसर को जब तुझ पर कृपा दृष्टि की गई ना पहचाना। यीशु उस नगर में होने वाली घटना के बारे में जो भविष्य में होने वाली है इसलिए रोए थे, क्योंकि यीशु के बारे में सब कुछ पहले से ही लिखा था, परंतु उन्होंने अपने उद्धारकर्ता को नहीं पहचाना था। परमेश्वर के द्वारा उन पर कृपा दृष्टि को तुच्छ जाना था। आज भी लोग पाम संडे को मनाने जाते हैं तो अच्छे से अच्छे वस्त्रों को पहनकर हाथों में खजूर की डालियां लिए हुए बड़े उत्साह के साथ परमेश्वर के भवन में जाते हैं, जैसा उस समय के लोगों में भी उत्साह था। उस समय के लोगों ने यीशु को जो परमेश्वर की ओर से आए थे उन्हें नहीं पहचाना था। आज इस समय के लोग भी यीशु को जो परमेश्वर की तरफ से हमारे और आपके लिए उद्धार का कारण है, उनके लहू के द्वारा ही हमारा छुटकारा है, उसे नहीं पहचान रहे हैं। आज हमें ज़रूरत है कि हम अपनी तैयारी को कैसे करते हैं। यो यीशु यरूशलेम में प्रवेश कर चुके हैं। फसह का मेमना यीशु हमारे और आपके लिए बलिदान हो चुके हैं। ये सारी घटनाएं पूरी हो चुकी है। अब महत्वपूर्ण घटना होनी बाकी है। दोबारा अपने लोगों के पास अपनी कलीसिया को लेने आ रहे हैं।
इस समय हमारे हाथों में खजूर की डालियाँ, अच्छे कपड़े मायने नहीं होगा। हमारे दिल को, हमारे प्यार को जो यीशु के लिए होना चाहिए, हमारे धर्म के काम जो वचन में लिखा है उसके अनुसार होना चाहिए। खजूर की डालियाँ हम अपने हाथों में लेकर यीशु की महिमा स्वर्ग में करेंगे। प्रकाशित वाक्य सात के नौ में। इसके बाद मैंने दृष्टि की और देखो, हर एक जाति और कुल और लोग और भाषा में से एक ऐसी बड़ी भीड़ जिसे कोई गिन नहीं सकता था, श्वेत वस्त्र पहने और अपने हाथों में खजूर की डालियां लिए हुए सिंहासन के सामने और मेमने के सामने खड़ी है और बड़े शब्द से पुकार कर कहती है, उद्धार के लिए हमारे परमेश्वर का जो सिंहासन पर बैठा है और मेमने का जय जयकार हो। परमेश्वर प्रभु यीशु मसीह के वायदे के अनुसार परमेश्वर के लोग स्वर्ग में खजूर की डालियों को लेकर श्वेत वस्त्र पहने हुए उनकी आराधना करेंगे। परंतु स्वर्ग में इस आराधना को करने से पहले अभी हम और आप इस पृथ्वी पर हैं। क्या आज हम अपनी खुशियों को किस तरह मनाते हैं, ये हमें स्वयं सोचना है। उनको जानते हुए भी उसके अनुसार अपने जीवनों को ना व्यतीत करके सिर्फ पर्व को मना रहे हैं। प्रियो, आप अपनी खुशियों में आनंदित हुए, ये तो जरूरी है, क्योंकि वचन कहता है कि प्रभु में सदा आनंदित रहो, इसलिए हमें आनंदित रहना अवश्य है। पर इस समय जब हम दुनिया के अंत के नज़दीक पहुंच गए हैं, अब बहुत जल्द यीशु का आगमन भी होगा। भविष्यवाणियां धीरे-धीरे पूरी होती हुई नजर आ रही है। तो प्रियो, आइए अपने को दीन कर लें, अपने द्वारा हुए सारे गुनाहों की माफी मांग कर वचन के अनुसार अपने जीवन को जिए, क्योंकि परमेश्वर का क्रोध हमारे लिए नहीं है, उनका अनुग्रह हमें इस समय मिला है। यीशु के आगमन के पहले अनुग्रह के द्वारा हमारे सारे पापों की क्षमा हो जाएगी, जब हम उनसे पश्चाताप कर लेंगे और यीशु को अपना उद्धारकर्ता ग्रहण करेंगे। वरन यीशु के आगमन के बाद ये समय हमें नहीं मिलेगा। इसलिए प्रियो, आज से ही अपने घुटनों को यीशु के सामने मोड़ दीजिए, अपने सिरों को झुकाए हुए अपने गुनाहों की माफ़ी मांग लें, क्योंकि यूहन्ना तीन सोलह में लिखा है, क्योंकि परमेश्वर ने जगत से ऐसा प्रेम रखा कि उसने अपना इकलौता पुत्र दे दिया, ताकि जो कोई उस पर विश्वास करे वह नष्ट ना हो परंतु अनंत जीवन पाए। इस वीडियो के द्वारा आप सभी को आशीष मिले। अब मैं इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करती हूँ। अब मैं मिलती हूँ आपसे अपनी अगली वीडियो में। आप सभी भाई बहनों को प्रभु यीशु मसीह के नाम में जय मसीह की।
तो दोस्तों, कैसी लगी आपको स्टोरी कमेंट में लिख के बताइए। आगे ही ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। जय मसीह की दोस्तों।